जैसरी कृष्णा राधे राधे आपके घर में जो पूजा स्थान है यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी होती है जो आप रखें तो दोस लगता है लेकिन कुछ चीजें जरूर रखनी चाहिए ताकि सकात्मक उर्जा आती रहे और आप लोगों के घर में सिर्फ खुसिया हो टेंसन हो ही नहीं हम पूजा आखिर क्यों करते हैं सकात्मक उर्जा के लिए हमें जीवन में मुस्किलों से बाहर रहना है हम नहीं चाते हैं हमारे लाइफ में किसी भी तरह का कोई टेंसन हो इसलिए हम भगवान की सरन में होते हैं कि भगवान हमें सही समय पर रास्ता बताईए और हर मुसीबत से हमें बचाईए इसलिए हम पूजा पाट भी करते हैं तो चलिए आज जानते हैं वास्तू क्या कहता है आपके पूजा घर में क्या रहना चाहिए और क्या नहीं। घर के एक हिस्से में भगवान के लिए अस्थान जरूर बनाया जाता है। लेकिन कई बार आपके द्वारा की जा रही पूजा का फल आपको मिलता ही नहीं। करें मंदिर यानि जहां भगवान का अस्थान है जहां पर आप दिया जलाते हैं तो वो अस्थान कैसा है और कौन सी वस्तु ऐसी है जो मंदिर में भूल कर भी नहीं रखनी चाहिए वरना आपकी पूजा स्विकार ही नहीं होगी देखिए पूजा हमेशा वास्तु की बात कर को मंदिर नहीं भी है कहीं भी पूजा करते हैं तो अगर आप वह सही जगह नहीं है तो मन भी आपका पूजा में नहीं लगेगा और इसका लाब भी नहीं मिलेगा अब ऐसे में कुछ वास्तु टिप्स जो आपके पुजा करते हैं जब भगवान को तो आपकी पुजा जल्दी स्विकार होगी इसके लिए सबसे पहली बात तो एक भगवान की मुर्ती एक ही रखें दो ना रखें दूसरी भगवान गनेश की तीन परतिमा तीन मुर्ती पूरे घर में नहीं होना चाहिए सिप पुजास्थान में नहीं वलकि घर में होना ही नहीं चाहिए दो बस बहुत है एक आप अपने घर में मुर्ती रख सकते हैं जहां पुजा करते हैं और कहीं पर तस्वीर भी लगा सकते हैं नहीं तो सुब कारियों में अर्चने आएंगी बनते बनते कारे आपके बिगड़ने लगेंगे वास्तु सास्त के अनुसार घर के मंदिर में कभी भी टुटी फुटी भी मुर्ती या तस्वीर है बहुत पुरानी हो गई है ऐसें तस्वीर कि मुर्ती की पुजा ना करें वरना नकात्मकता बढ़ेगी और देपता भी नाराज होंगी घर के जो मंदिर है जो पूजा स्थान है हमेशा उत्तर पुरव दिसा में ही बनाए दक्शिन पस्षिन असूब दिसा होता है इस दिसा में पूजा पाट आप नहीं कर सकते नहीं तो आपको उतने फल नहीं मिलेंगे और घर के मंदिर में दो संख मत रखिए आप अब जैसे बहुत सारे घरों में होता है कि आप एक संख अस्थापित कर देते हैं एक बजाते हैं जो अस्थापित कर दिये वह तो ठीक है पर बजाने वाले एक साथ ना रखे उसे हटा कि और दूसरा कि बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी मुर्टियां भी घर में नहीं रखनी चाहिए पुजा अस्थान पर अगर आप सिविलिंग रखते हैं तो अंगुठे से छोटा रखें और पारत सिविलिंग रखने तो आपकी पुजा भी जल्दी स्विकार होगी कि देवी देपताओं की हमेशा सौप्ट मुद्रा सौम में मुद्रा में मुस्कराती भी तस्वीर लगाई है अब यह नहीं कि आपने तस्वीर लाई है मुर्ति लाई है और भगवान का आँख ऊपर की और देख रहा है नहीं भगवान की आँखें आपको देखें आपको आ हनमान जी की भी जरूरत से ज़्यादा बड़ा मुर्ति नहीं रखें और जब हनमान जी की आप मुर्ति घर में रखते हैं तो प्रयास ये करें कि हनमान जी बैठे वे हो खड़े हनमान जी की तस्वीर की पूजा मत गीजेगा तो पूजा करने में मन अगर एकागर ना हो रहा हो तो धन संपत्ति का नुकसान होने लगता है भूल कर भी आप अपने स्टोर रूम में पूजा का स्थान मत बनाए और ना ही बेडरूम में आप पूजा करें तो आप भूल कर भी पूजा की अलमारी अस्थान पर भी ना रखे जहां पर कबार है इन चीजों से आपको बशना चाहिए अब जैसे कि आप घर में रोज मंदिरों में फूल चलाते होंगे तो भगवान की पूजा के फूल आप यह नहीं की बासी पड़े वे हैं घर के कोने में रखे वेई सही नहीं है आप उनको हटाइए कोशिस करें कि साम के समय हटा दे कि क्योंकि जो सुखावा पुस्प है वो परेसानी को दरित्ता को गरीबी को अकाल मिर्तियों मंगल दोस्त जैसी समस्याइं पैदा करता है इसलिए उनको तुरंत हटाइए पूजा घर में मुर्तियों को लेके यह भी नियम है कि ग्रहस्त लोगों को बड़ी मुर्तिया मंदिर में अपने घर में नहीं रखना चाहिए और पूजा घर में भूल कर भी अपने पितर देवों की तस्वीर मत लगाईएगा सास्तों में इसे भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि पास्तों के अनुसार भी ठीक नहीं है यह और संख को भगवान विश्नु का परतीक माना जाता है इसलिए हमेशा इसको बदलिये मत बलकि संख को आप रोज बजाईए सुभा तीन बार साम में तीन बार अगर आप लड़ू को पाल की पूजा करते हैं तो उनकी सेवा की ज उनको तीन प्रहर में कम से कम भोग और प्रसाथ जरू उनको अर्पित कीजिए अगर लड़ू को लेकर आप कहीं जा रहे हैं तो आप लेकर जाईए उन्हें घर में बंद करके मत जाईएगा क्योंकि उन्हें बिना भोजन कराए आप खा भी नहीं सकते इसलिए जो वेक्त पूजा करते हैं तो एक निश्चित समय पर रोज किया करें तब आपकी प्राथना जल्दी स्विकार होती है मोर पंक अपने पूजा स्थान पर जरूर रखिए माना जाता है मोर पंक रखने से घर में सकात्मकता आती है और भगवान स्री कृष्ण को मोर पंक बहुत प्री है तो आप भगवान स्री कृष्ण के माथे पर सजा कर रखें मोर पंक रखने से घर में कीडे मुकरे बेगर भी नहीं आते गंगा जल हिंदू धर्म में गंगा जल को बहुत पवितर माना जाता है और हर घर में पूजा स्थान पर गंगा जल भी होता है तो मंदिर में कीज़ चांदी या पीतल के बरतन में रखें घर में सुखसांती बनी रहती है कि संक तो आपको रखना ही है और संक से आप जल भी भगवान श्री को अरपीत कर सकते हैं साली क्वहज़ोंड को अपने पूजा स्थान पर मत रखें बल्कि साली ग्राम भगवान को आप अपन तो गंगाजल के साथ गोमुत्र भी है जो बहुत पवित्र होता है और जिस घर में गोमुत्र रखा होता है देवी देपताओं का आसिरवाद भी बरसता है घर के मंदिर में आप दिया भी जलाते होंगे और धूप भी दिखाते होंगे और इन सभी चीजों को जलाने के लिए आप माचिस का बेवार करते हैं लेकिन क्या आपको पता है घर के मंदिर में रखा माचिस कहीं न कहीं आपके जीवन में नकात्मत चीजों को घोल देता है पूजा करने के बाद जली वी माचिस वहीं पर आप फेक देते हैं तो फिर आपको ये पीडियो के अंतक बना रहना क्या वसकता है क्योंकि घर के मंदिर से जुड़ी कुछ ऐसी बाते हैं जिसका आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए वरना आपको पूजा का फल पूरा नही पर नहीं फेक हैं जो आपके मंदिर में मुर्जाया वा पुस्प है जली वी रूई की बाती है उसको तुरंद हटाएं क्योंकि अपने पूजा स्थान को हमेशा साब भी रखना है और घर में बिखरी वी जली वी माचिस की तीली भी नहीं रखनी चाहिए घर के अंदर नह घर में माचिस रखनी तो चाहिए क्योंकि माचिस नहीं रहेगा तो कैसे आप जलाएंगे पर माचिस रखने के कुछ नियम होते हैं अगर आप पुजा अस्थान पर माचिस रखते हैं तो किसी कागज या कपड़े में लपेट कर रखें डारेक्ट मत रखिए नहीं तो नक अगर्ण पर में घर के पुजा का प्वल नहीं मिलेगा अपने घर के पुजा स्थान पर ऊग्रदेबता की फोटो भी नहीं रखनी चाहिए आप और माचिस और जली भी माचिस कितिली भूल कर भी ना रख वड़ना आपके घर में आपको इत्तुपुजा का फल नहीं मिलता और नकात्मक उड़ जाएं बढ़ जाती हैं दीपक के लौ का रंग भी बताता है कि आपकी पूजा स्विकार हुई या नहीं हम आप से भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हरहर महादे प्रेप चरू लिकें धन्यवाद